नवस्कार, साथियों, आज वैशाक्री का पावन पर्व है, मैं सभी देश वास्यों को वैशाक्री की लख लख बधाईया देता हूँ, उल्लास भरे इस्तिवहार में आज सत्तर हजार से ज़्यादा युवाओं को केंद्र सरकार के विबिन्द विभागों में सरकारी नोकरी मिली है, आप सभी युवाओं को, आपके परिवारजनों को बहुत बहुत बधाई, आपके उजवल भविश्य के लिए अनेक अनेक शुपकामराएं, साथियों, विख्सित भारत की संकल्प से सिद्धी के लिए हमारी सरकार, युवाओं की प्रतिभा और उर्जा को सही अवसर देने के लिए प्रतिबद्ध है, केंद्र सरकार के साथ ही, गुजरात से लेकर असम तक, उत्तर प्रदेश से लेकर के महराष्ट तक, NDA और भाजपा शासिद राज्यों में, सरकारी नोकरी देने की प्रक्रियां तेज गती से चल रही है, कल ही मध्यप्रदेश में, 22,000 से जादा सिक्षकों को नियूक्ति पत्र स्वाप पे गए, ये राष्ट्रियर रोजगार मेला भी, युवाओं के प्रती हमारे कमिट्मेंट का प्रमान है, साथ क्यों, आज भारत दुनिया की सबसे तेज रपसार से आगे बढ़ने वाली अर्थेववस्ता है, पूरी दुनिया कोवीड के बाद मंदी से जूज रही है, ज्यादा तर देशों की अर्थेववस्ता लगातार गिर्ती चली जा रही है, लेकिन इन सब के बीश भारत को दुनिया एक ब्राइड स्पॉर्ड के तौर पर देख रही है, आज का नया भारत अब जिस नई नीती और रणनीती पर चल रहा है, उसने देश में नई संभावनाओं और नए अवसरों के द्वार खोल दिये हैं, एक समय था जब भारत टेकनोलोजी हो या इंफ्रास्रक्चर एक प्रकार से रियक्टिव एप्रोच के साथ काम करता था, बस रियक करना, 2014 के बाद से भारत दे प्रो एक्टिव एप्रोच अप्राई हैं, इसका नतीज़े ये हुआ है कि 21 सदी का ये तीसरा दसक, रोजगार और स्वर रोजगार के वो अवसर पैदा कर रहा है जिनकी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी, आज युआओं के सामने कई ऐसे सेक्टर्स खुल गए हैं जो दस साल पहले उपलब्द तक नहीं थे, हमारे सामने स्टार्ट अप्स का उदारण हैं, स्टार्ट अप्स को लेकर आज भारत के युवाओं में जवर्जस उत्सा हैं, एक रिपोर्ट के मुताबिक स्टार्ट अप्स ने 40 लाग से जादा डायरेक्ट और इंडायरेक्ट जॉब्स तयार की हैं, इसी तरह ड्रोन इंडुस्ट्री हैं, आज एगरिज कल्चर हो या डिफेंस सेक्टर, इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े सर्वे हो या फिर स्वामित्व योजना, ड्रोन की मांग लगातार बढ़ती जा रही है, इसलिए बहुत सारे युवा ड्रोन मैनुफेक्टरिंग, ड्रोन फ्लाइन से जुड़ रहे हैं, आपने ये भी देखा है, कि बीते आठ नव वर्षों में, कैसे देश के स्पॉर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है, आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं, नई एकेडेमी तयार हो रही है, इन में कोच, टेक्नीशन, सपोर्ड स्टाप की जरुरत पड़ रही हैं, देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं, साथियों, आत्म निर्भर भारत अभियान की सोच और एप्रोच सिर्फ स्वदेशी अपनाने और वोकल्फ और लोकल से कहीं जादा है, यह सिमित दाइरवाला मामला नहीं है, आत्म निर्भर भारत अभियान गाउं से लेकर शहरों तक भारत में रोजगार के करोडों नए आउसर पैदा करने वारा अभियान है, आज आधुनिक सेटिलाइट से लेकर सेमी हाइस्पीट ट्रेन तक भारत में ही तयार हो रही है, बिते आठ नव वर्सों में देश में तीस हजार से जादा नए और सुरक्षित LHB कोचिज बनाए गए हैं, इनके निर्मान में जो हजारों टन स्टील लगा है, अलग-अलग प्रकार के प्रोड़क्स लगे हैं, उन्होंने पूरी सप्लाई चेन में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाए हैं, मैं आपको भारत की टॉइ इंडस्ट्री का भी उधानर दूँगा, अभी जितन्द सिंग जी ने उसका उलेक भी किया, दसकों तक भारत के बच्चे विदेशों से इंपोर्ट किये गिये खिलोनों से खिलते रहें, ना तो उनकी क्वालिटी अच्छी थी, ना ही वो भारतिये बच्चों को ध्यान में रखकर बनाए जाते थे, लेकिन कभी किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया, हमने आयात होने वाले खिलानों के लिए क्वालिटी परामेटर तै किये और अपनी स्वदेशी इंडिस्ट्री को बढ़ावा देना शुरू किया, तीन-चार वर्ष में ही टॉइ इंडिस्ट्री का काया कल्प हो गया और इससे रोजगार के अनेकों नए अवसर तैयार हुए, हमारे देश में दसकों तक ये एप्रोच भी हावी रही कि डिफेंस एक्विपेंट सिर्फ आयात किये जा सकते हैं, बार्चे ही ला सकते हैं, हम अपने देश के मैनिफेक्चरर्स पर ही उतना भरोसा नहीं करते थे, हमारी सरकार ने इस एप्रोच को भी बदल डाला, हमारी सेनाओं ने तीन सो से जादा ऐसे साजो सावान और हतियारों की लिफ्ट तजार की हैं, जो अब भारत में ही बनाए जाएंगे, भारतिये इंडस्ट्री से ही खरीदे जाएंगे, आज भारत 15,000 करोड के डिफेंस एक्विपेंट विदेशों में निरियात कर रहा है, इससे रोजगार के हजारों अवसर तैयार हुए हैं, साथियों, आपको एक और बात कभी भी भूलनी नहीं चाहिए, जब देश ने 2014 में हमें सेवा का अवसर दिया, तब भारत में बिकने वाले जादातर मोबाइल फोन विदेशों से आयात किये जाते थे, हमने लोकल प्रोडुक्शन बढ़ाने के लिए इंसेंटिव्ज दिये, अगर आज भी 2014 से पहले वाली स्थिती होती, तो फोरेन एक्स्चेंज पर हमारे लाखों करोर रुपिये खर्च हो गए होते हैं, लेकिन अब हम ना सिर्फ घरेलू जरुन जरुनतों को पुरा कर रहे हैं, बलकि मोबाइल फोन का निर्याद भी कर रहे हैं, दुनिया के देशों में पहुंच रहा हैं, इससे भी रोजगार के हजारों नए अवसर बने हैं, साथियों, एम्प्लोइमेंट जनरेशन का एक और पक्षा है, और वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में सरकार द्वारा किया गया इन्वेस्ट्मेंट, हमारी सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में तेज रप्तार के लिए जानी जाती हैं, जब सरकार केपिटल एक्सपेंडिचर पर खर्च करती हैं, तो बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड, रेलवे, पोर्ड, नई इमानते, बहुत सी प्रकार की चीज़े तयार हो जाती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान में, इंजीनियर, टेक्नीश्टियन, एकाउंटेंट, स्रमीक, हर प्रकार के उसमें तरह तरह के एक्विप्मेंट, स्टील, सिमेंट, ऐसी भाती-भाती की चीज़ों की ज़रुत पड़ती हैं, हमारी सरकार के दौरान, पिछले आठ नव वर्षों में, केपिटल एक्ष्पेंडिचर में, चार गुना बढ़ोत्री हुई है, इससे रोजगार के नए आउसर और लोगों की आएं, दोनों में वृद्धी हुई है, मैं आपको भारतिय रेलिवे का उधान देता हूँ, 2014 से पहले, साथ दसकों में, बीस हजार किलोमेटर के आसपास, रेलिवे लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ था, पिछले नव वर्षों में, हमने करीब करीब, 40,000 किलोमेटर रेलिवे लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन पुरा किया है। 2014 से पहले, एक महिने में, सिर्फ 600 मीटर नई मेटरो लाइन बनाई जाते हैं। आज हम हर महिने लगबग 6 किलोमेटर की नई मेटरो लाइन बना रहे हैं, तब हिसाब मिटर में होता था, आज हिसाब किलोमेटर में हो रहा है। 2014 में देश में 70 से भी कम जिलों में, 70 से भी कम, 70 से भी कम जिलों में गैस नेटवर्क का विस्तार हुआ था. आज ये संख्या बढ़कर 630 जिले तक पहुँच गई हैं, कहां सतर जिले और कहां 630 जिले, 2014 तक ग्रामीड इलाकों में सडकों की लंबाई भी 4 लाख किलोमेटर से कम थी. आज ये आंकड़ा भी बढ़कर 770 लाख किलोमेटर से ज़ादा हो चुका है. आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि जब गाउं में सडक पहुंती हैं, तो उसका क्या क्या प्रभाव होता है? इससे पूरे इको सिस्टिम में तेज गती से रोजगार का स्रजन होने लगता है. साथियों, ऐसे ही काम देश के एवियेशन सेक्टर में हुआ है. 2014 तक देश में 74 एरपोर्ट थे, आज इनकी संख्या 148 हो गई है. हम सभी जानते हैं कि एरपोर्ट ऑपरेशन्स में कितने जादा स्टाप की जरुवत पड़ती हैं. आप अनुमान लगा सकते हैं कि इतने नए एरपोर्ट ने भी देश में हजारों नए अवसर तयार किये हैं. और आपने देखा है कि हाली में एर इंडिया ने रिकॉर्ड संख्या में नए हवाई जाहाज खरिदने का ओर्डर दिया है. कई और भारतिये कम्पनियां भी इसी तयारी में हैं. यानि आने वाले दिनों में इस सक्टर में केटरिंग से लेकर इन फ्लाइट सर्विसिस तक, मेंटेनेंस से लेकर ओन ग्राउंड हैंडलिंग तक बड़ी संख्या में नए अवसर तयार होंगे. ऐसी ही प्रगती हमारे पोर्ड सेक्टर में भी हो रही है. समुद्री तर्ट का जो विकास हो रहा है, हमारे पोर्ड जो डेवलप हो रहे हैं, आज हमारे पोर्ड पर पहले की तुल्ना में कार्गो हैंडलिंग दो गुनी हो चुकी हैं और इसमें लगने वाला समय अब आधा रह गया है. इस बड़े बड़लाव ने पोर्ड सेक्टर में भी बड़ी तादाद में नए अवसर तयार किये हैं. साथियों, देश का हेल्ड सेक्टर भी एम्प्लोइमेंट जनरेशन का बहतरीन उधारन बन रहा है. दोहजार चौदा में भारत में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे. आज 660 मेडिकल कॉलेज है. दोहजार चौदा में अंडर ग्रेजुएट मेडिकल सीटों की संख्या करीब 50,000 थी. आज एक लाग से ज़्यादा सीट उपलब्द है. आज पहले के मुकाबले दोगुनी संख्या में डॉक्टर परिशाएं पास करके तैयार हो रहे हैं. आईशुमान भारत योजना की वज़े से देश में अनेकों नए अस्पताल और क्लीनिक बने हैं. यानि इंफ्रास्ट्रेक्टर का हर प्रोजेक्ट, रोजगार और स्वरोजगार उसमें बड़ोतरी सिनिस्षित कर रहा है. साथियों, ग्रामीर अर्थववस्ता को गती देने के लिए सरकार जो एप्पियोंस बना रही है, सेल फेल गुरुष को लाखो करोन की मदद दे रही है, स्टोरेज केपिसिट का विस्तार कर रही है, उससे गाउं के विवाओं के लिए अपने गाउं में ही रोजगार के अवसर बन रहे हैं, 2014 के बाद से देश में तीन लाख से जादा नए कॉमन सर्विस सेंटर्स बने हैं, 2014 के बाद से देश के गाउं में 6 लाख किलोमिटर से जादा अप्टिकल फाइबर बिचाया गया है, 2014 के बाद से देश में 3 करोड से जादा गर गरीबों को बना कर दिये गए हैं, इन में से दाई करोड से जादा गर गाउं में ही बने हैं, बीते वर्शों में गाउं में 10 करोड से जादा सौचा लए, देड़ लाग से जादा health और wellness centers, हजारों नए पंचाइज भवन, इन सभी निर्मान कारियों ने गाओं में लाखों युवाओं को काम दिया है, रोजगार दिया है. आज जिस तरह agriculture sector में फार्म मेकनाजेशन तेजी से बढ़ा है, उससे भी गाओं में रोजगार के नए मौके बन रहे हैं। साथियों, आज भारत जिस तरह से अपने लगूत्योगों की हैंड होल्डिंग कर रहा है, अपने यहाँ entrepreneurship को बढ़ावा दे रहा है, इससे बड़ी संख्या में रोजगार काम निर्मान सुनिस्चित हो जाता है। हाली में प्रधान मंत्री मुद्रा योजना ने आठ वर्ष पूरे किये। इन आठ वर्षों में मुद्रा योजना के तहद बिना बैंक गारंटी 23 लाग करोड रुपिय का लोन दिया गया है। इस में से 70 प्रतिशन लोन महिलाओं को मिला है। इस योजना ने आठ करोड नए एंटर्परनर्स तयार किये हैं यानि ये वो लोग हैं जिन्होंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना कोई काम का शुरू किया है। मुद्रा योजना की सफलता ने देश के करोड लोगों को स्वरोजगार के लिए होसला दिया है, नई दिशा दिखाई है। और मैं साथिवा आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, ग्रास्रूट लेवल पर एकोनोमी की ताकत बढ़ाने में, माइक्रो फाइनांस का कितना महत्व होता है, माइक्रो फाइनांस कितनी बड़ी शक्ति बन करके उभरता है, ये हमने इन आट नव साल में देखा है। बड़े बड़े अर्थ सासर के पंडित मानने वाले और बड़े बड़े माले तुजारों को फोन टेप करके लोन देने वाज़े के आदत वाले लोग, पहले कभी भी माइक्रो फाइनांस की ताकत को नहीं समझ पाए। आज भी आज भी ये लोग माइक्रो फाइनांस का बजाक उड़ा रहे हैं। इनको देश के सामान्य नानकिकी के सामार्त का समझ ही नहीं है। साथ क्यों, आज जिन लोगों को नियुक्ति पत्र मिला है, उन्हें में विशेश तोर पर कुछ सुझाव अवश्य देना चाहता है। आप में से कुछ लोग, रेल्वे, तो कुछ लोग सिक्षाक से तरह से जूड रहे हैं। कुछ लोगों को बैंकों में अपनी सेवाय देने का आउसर मिल रहा है। ये आपके लिए देश के विकास में योगदान देने का आउसर है। देश, 2047 में, जब आज जहादी के 100 साल मनाएगा, विक्सित भारत बनने का लक्ष लेकर आगे बढ़ रहा है। और मैं जानता हूँ, आज आपकी जो उमर है, ये आपके लिए सच्चे अर्थ में अमृत काल है। आपके जीवन का ये 25 वर्ष, देश एकदम से तेज गती से आगे बढ़ने वाला माहोल वाला है। और उसमें आप योगदान दे जा रहे हैं। आप कलपना कर सकते हैं, कितने उत्तम कालखन बहें, कितने उत्तम अवसर के साथ। देश को आगे बढ़ाने के लिए आज आपके कंधों पर आप नई जिम्मेबारी ले रहे हैं। आपका एक-एक कदम, आपके समय की एक-एक पल देश को तेज गती से विक्सिद भारत बनाने में काम आने वाली है। हाज आप एक सरकारी कर्मचारी के तौर पर अपने यात्रा भले शुरू कर रहे हैं। इस यात्रा में हमेशा उन बातों को याद रखना चाहिए। और हमेशा अपने आपको एक सामान्य नागरिक के तौर पर आप पिछले पांच साल से दस साल से जब से समझने लगे हैं, क्या का महसूस करते थे। सरकार का कौन सा वहवार आपको अखरता था, सरकार का कौन सा वहवार आपको अच्छा लगता था, आप भी ये जरूर मन में मानिये कि जो बुरे अनुभव आपको आए हैं, आपके रहते हुए किसी भी देश के नागरिक को बुरा अनुभव नहीं आने देगे। जो आपको बीती होगी आपके कारण किसी को नहीं बीतेगी यही बहुत बड़ी सेवा है अब यह आपकी जिम्मेदारी है कि सरकारी सेवा में आने के बाब दूसरों की उन उमीदों को आप पूरा करें अपने आपको योग बनाएं आप मैसे हर कोई किसे ना किसी रूप में अपने कार्य से सामान्य मानिवी के जीवन को प्रभावित भी कर सकता है, प्रेरिद भी कर सकता है, उसको निराशा की गर्त में डूपते हुए बचा भी सकता है, इससे बड़ा मानवता का क्या काम हो सकता है साथियों? आपकी कोशिस होनी चाहिए कि आपके कार्य का सकाराग्वत प्रभाव हो, आपके काम से सामान्य मानवी का जीवन बहतर हो, व्यवस्ताओं पर उसका विश्वास बढ़ना चाहिए, मेरा आप सबसे एक और आग्रह है, आप समनें कड़ी मेहनत से ये सभलता हासिल की है, लेकिन सरकारी नौकरी पाने के बाद भी सिखने की प्रक्रिया को रुकने ना दें, कुछ नया जानने, नया सिखने का स्वभाव आपके कार्यों और व्यक्तित्व दोनों में प्रभाव जगाएगा, ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म, आई गॉट कर्मयोगी से जुड़कर आप अपने स्कील को अपग्रेड कर सकते हैं, और साथियों मैं तो मेरे लिए हमेशा कहता हूँ, मैं मेरे भीतर के विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देता हूँ, मैं बड़ा विद्वान हूँ, मुझे सब आता है, सब मैं सीख चुका हूँ, ऐसा भ्रम लेकर के न में पैदा हूँ, आउँ न काम करता हूँ, मैं हमेशा अपने आपको एक विद्यार्थी मानता हूँ, हर किसी सब सिखने का प्रयास करता हूँ, आप भी अपने भीतर के विद्यार्थी को जिन्दा रखना, कुछ न कुछ नया सिखने की कोशिश करते रहना, वो जीवन के नए नए द्वार खोल देगा, साथियों, फिर एक बार वैशाहिक का पावन परव हो, जीवन का नया आरंब हो, इससे बढ़कर के क्या अवसर हो सकता है, आप सभी के उजवल भविश के लिए पुना, बहुत बहुत चुप कामना है, एक बार फिर आप सब को बहुत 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 बदाई, कर बहुत बहुत ौिви